बैठ कर के कर्पूरी ठाकुर जी को याद कर रहे हैं। उन्होंने गरीबों, पिछड़ों और जो बहुत गरीबी की हालत में जीवन यापन कर रहे थे उनके लिए संघर्ष किया और ख़ासकर जीवन भर जो पिछड़े थे, अति पिछड़े थे, उन्हें जगाते रहे। उनको जगा करके उनको इकट्ठा करने का काम और उनकी राजनीतिक ताकत और हैसियत बनाने का काम कर्पूरी ठाकुर जी ने किया और तमाम समाजवादी चिंतकों ने उनके साथ मिलकर के उन्होंने आगे बढ़ाया। जो कभी नारा दिया था उन्होंने क्या पिछड़ों ने बांधी गांठ, संसोपा ने बांधी गांठ और पिछड़ों को उनका हक और अधिकार मिलना चाहिए। आज भी इतने दिन गुजर जाने के बाद भी जो कर्पूरी ठाकुर जी ने सपना देखा था वो अधूरा है। अभी भी पिछड़ों को, अति पिछड़ों को कोई स्थान नहीं मिल पाया है। जो उन्हें सम्मान मिलना चाहिए था वो सम्मान नहीं मिला है। आज जब देश में जनगणना होने जा रही है, हमें उम्मीद है कि वो दिल्ली की सरकार पिछड़ों की बात सुनेगी। कर्पूरी ठाकुर जी को सही श्रद्धांजलि याद करना यही होगा कि उनके बताए हुए रास्ते से जो सम्मान मिलना था, जनगणना के बिना, जातियों की जनगणना के बिना संभव नहीं है। हमें उम्मीद है आज के दिन बीजेपी के लोग जागेंगे और फैसला लेंगे कि जातियों की गिनती हो, आखिरकार सब जातियों को पता लगे कि वो आबादी में कितने हैं।
सर, कार्रवाई की जा रही है उस तरह से लोकतंत्र के अधिकारों का हनन किया जाए।
भारतीय जनता पार्टी को लोकतंत्र पर भरोसा नहीं है और भरोसा होता तो किसी राजनेता की भाषा ऐसी नहीं हो सकती। भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की भाषा देखिए, एक नेता कहता है ठोक दो, वही नेता कहता है कि बदला ले लो, और उसका परिणाम देखिए, जो निर्दोष लोग थे, गरीब लोग थे, जो लोकतंत्र को बचाने के लिए और भारत की जो मूल्य हैं उनको बचाने के लिए संघर्ष कर रहे थे शांतिपूर्ण ढंग से, उनको पुलिस की गोली से जान खोनी पड़ गई। एक और बड़े नेता आए, वो कहते हैं डंके की चोट पर। क्या ये राजनेता की भाषा हो सकती है? एक नेता कहते हैं जवान खींच लेंगे। ये तो कुछ ही जो हैं जो मैं बता पा रहा हूं। अगर आप सूची देखेंगे भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की भाषा, आज तक के लोकतंत्र के इतिहास में सबसे ज़्यादा भाषा की गिरावट अगर कभी आई है तो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने गिरावट लाने का काम किया है। इस तरह की गिरावट कभी नहीं आ सकती थी। आप बदला लेने के लिए कह रहे हैं, उसका परिणाम क्या है? देखिए आप जौहर यूनिवर्सिटी के साथ क्या हो रहा है। अब ज़मीनें छीनी जा रही हैं, मुकदमे लग गए, किताबें चोरी हो गई और न जाने कितना अन्याय किया गया है। ये पूरा का पूरा सरकार के इशारे पर हो रहा है। जो जान गई बीस से ज़्यादा जो लोकतंत्र में के अपनी आवाज़ उठाना चाहते हैं उनकी जान गई, उसके जिम्मेदार कोई है तो भारतीय जनता पार्टी के लोग जिम्मेदार हैं, उनकी सरकार जिम्मेदार है।
सर।